तो शबी का श्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल में आप सभी देख रहे हैं आपका अपना यूटूब चैनल छोटी बड़ी पलपल के जानकारी टूटी फुटी आवाज में लेकर उपस्थित हूँ आप लोगों के साथ मैं प्रेम बाज पर आपको बता दें कि य लोगों की तस्वीरें एक कार внеш क्रूग में और हागरा की तलहकी को निहाते हुए एक खत्ना किवर इंगित करते हैं वहीं पर पेशी बटालियन की थे आप विबटाते चलें कि बताते चलें कि एक कल 16 अक्टूबर 2021 दिन सनिवार को एक चहलारी घाट में एक पाधेर जैक्ट के द्वारा शालांग लगाने का मामला प्रकास में आया बताते की अप्तुल्ला पुर्निवासी महमदाबाद राकेश कुत्र मोहनलाल वर्मा जो की अपनी एक चहलांग लगाने का मामला प्रकास में आया है वही पर इनके परजनों के द्वारा बताया गया कि वो प्लाटिंग का काम करते हैं राकेश वर्मा पुत्र मोहनलाल वर्मा और एक बड़े प्यापारी हैं आदुल्ला पुर्के निवासी हैं वही पर मौके से उनकी बाइक और पुस्त दस्ताबेच जो असपर्ट आप देख रहे हैं हमारे इतुब चैनल के कैमरे के माद हम से दिखाई दे रहा है एक बाइक और दस्ताबेच जहां पर मौके पर छलांग लगाने की बाद जब सुटना मिली तो पुलिश हागती थान की पहुंची और याद परताल सरू करती जहां से एक बाइक और पुस्त दस्ताबेच मौके से बरामत किये वो तस्वीरों में असपर्ट आप देख रहे हैं लेकिन वही पर जो आम जुबानी है कि कुछ लोगों ने चलांग लगाते हुए देखा लेकिन मौके पर कुछ ग बटालियन बीदल मौके पर पहुंच कर खोजबीन और तलाश शुरू करती है बराबर दो दिन से लगातार गतना होने से और आप तक तलाश जारी है लेकिन कहीं पता नहीं चल सका है जैसा कि आप देख रहे हैं वही पर शेकंड बटालियन बीदल जो जिला बाराइच में एक इंटर कालेज बलभदर स्कूल में पड़ी हुई है और उसी के दोरा एक खोजबीन की जा रही है लेकिन अभी तक बटालियन के कमांडर बिनोत मार और सेलेंद मार के दोरा बतायागा कि काफी प्रियास जारी है और किये गए लेकिन अभी तक शफलता हाथ नहीं लगी आज पर्च आप देख रहे हैं कि किस कदर से प्लाकॉन से मेहनत कर रहे हैं पेशी बटालियन बीदल जिला पाहराइच सी लेकिन अभी शफलता हाथ नहीं है यह वही तस्वीरे हैं जहां पर एक काफी लोग छलाग लगाने वाले लाकेश के परजन और काफी इंके साथ मे कर दो झाल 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 झाल